अब आपको बताते हैं कैसे मध्य प्रदेश पुलिस को thanks करने महाराष्ट्र से गीता आई हुई थी। पूर्व विदेश मंत्री दिवंगत सुषमा स्वराज के प्रयासों से जिस मूक बधिर लड़की गीता को पाकिस्तान से भारत लाया गया था, वह मंगलवार को अपनी मां मीना और बड़ी बहन पूजा के साथ महाराष्ट्र के परभणी से भोपाल पहुंची थी। गीता ने बताया कि उसका घर तलाशने के लिए जीआरपी ने किस तरह मशक्कत की थी। उसने बताया कि कैसे मध्य प्रदेश जीआरपी ने 5 साल तक रिसर्च और मेहनत के बाद उसके गांव का पता लगाकर उसे घर तक पहुंचाया था। इसके लिए गीता और उसके परिवार ने 650 किलोमीटर दूर से मध्य प्रदेश जीआरपी को धन्यवाद दिया था। गीता के गांव का पता लगाने में पूजा के दौरान उपयोग में आने वाले बेलपत्र का बड़ा रोल रहा था। पत्रकार ने गीता और इंदौर में उसे रखने वाली आनंद सर्विस सोसाइटी के संचालक ज्ञानेंद्र पुरोहित से बात की थी। पुरोहित ने बताया वह इशारों में चावल और ट्रेन का जिक्र करती थी, सुबह की बात करती थी, ट्रेन के जाने और एक जगह इंजन बदलने की बात भी करती थी। पूजा में बेलपत्र का उपयोग करती थी। मध्य प्रदेश जीआरपी ने उसके खान पान की रुचि, खाना खाने के तरीके से लेकर पूजा पाठ और हाव भाव को लेकर बिहार, साउथ, यूपी, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र समेत देश के अधिकांश प्रदेशों के जीआरपी से संपर्क किया था। इसके बाद एक सिस्टम बनाया गया। देश के सभी इलाकों से इन मुख्य बातों पर ध्यान देने और उससे मिलती जुलती बातों पर गौर करने को कहा गया था। हालांकि ये बात तो साफ थी कि वह गलती से ट्रेन में बैठ गई थी। इसका मतलब था कि गीता का संबंध किसी न किसी ट्रेन और स्टेशन से जरूर है।
मुझे तो सब पसंद है। मराठी जो मेरा खाना है वो सबसे ज़्यादा पसंद है। और मैं अब वापस पाकिस्तान नहीं जाना चाहती, मैं यहीं रहना चाहती हूँ।
पाकिस्तान में क्या अच्छा लगा आपको?
वहाँ पे जो कल्चर है वो, मैं वेजिटेरियन हूँ, वो नॉन वेज बहुत खाते हैं वहाँ पर पाकिस्तान में, तो वो मुझे पसंद नहीं। और मुझे मालूम था कि मेरी माँ बचपन में डांटती थी कोई नॉन वेज खाना नहीं, क्योंकि पूजा पाठी लड़की है। और ये आप मेरा टीका देख सकते हैं, मुझे ये सब पसंद है।
जब ये पाकिस्तान गई थी कितने साल की थी?
ये 8-9 साल के लगभग रही होगी, 8 ईयर्स।
8 साल, 8 इयर्स।
अभी परिवार में कितने कौन कौन है?
परिवार में माँ है, बहन है, बस दो ही लोग हैं। वो इनकी बहन की तो शादी हो गई है।
इनके भी स्वयंवर की बात चली थी कि आप शादी करेंगे क्या?
नहीं, वो तो एक मीडिया पे हाइप हुआ था, बाकी she was not in, she
करना चाहती है गीता।
मेरे को कोई पसंद नहीं है, मेरे को तो अभी अपना आत्मनिर्भर बनना है। इसने एक्चुअल में कुछ केसेस ऐसे होते हैं, देखे हैं मारपीट के, टीवी पे देखती है तो बोले कि शादी करने में बहुत लड़ाई झगड़ा है, इसलिए मुझे तो अपने पैरों पे खड़ा होना है,
टीचर बनना चाहती हूँ।
टीचर बनना चाहते हैं। आप कुछ कहना चाहते हैं?